अब जैपूर में भी मेव कोलेज जर्णल कॉंसिल ने मयूर इसकूल खोलने का लिया फैसला जैपूर में दस एकड़ में फेला केंपस पूरा एक अंडिशन होगा डिगे पहले इसमें मेव कोलेज जर्णल कॉंसिल अजमेर के तत्वाधान में पहली बार सीधापूरा में 2023 के लिए मयूर इसकूल को खोलने का फैसला लिया गया डिरेक्टर नमन कंदोई ने बताया कि इसकूल पूरी तहरी कंडिशन होगा ये दस एकड़ में सिक्षा परीसर फैला हुआ है छातरों के विकास के लिए सकूल खो खेलों से लेकर अतरिक पाठे करम गतिविदियों के साथ एक इकरत शिक्षा का अनुठा समयाजन होगा सीनियर वाइस शेयर मैं रंढीर विकरम सिंग् ने कहा कि 1875 में स्तापित मेय कोलेज की जेडरी कौन सिर्च ने जैपुर में भी उसी तरस पर मययूर श्कूल खोलने का फैसला लिया है जिसे की मययूर शकूल के नाम से जाना जाता है उमीद है कि जैपुर में भी लोगों को मेयो कोलेज की खौईश पूरी होगी, उसी तरस पर पूरी पढ़ाई होगी जैपुर के बच्चों को फूर्ण स्कूल, मेरो स्कूल, मेरो परेज, एसी सिख्षा भी हम दे सके हैं मैंने भूब कोशेश की, भूब स्कूल देखें, बोड में भी गए, पहले को भी मैंने अमेरिका पड़ाया, लंदन पड़ाया, उसके बाद CBC में जोग में भी बेजा, और लास्ट आपको दान्ते हो में इससे मैंने पानी पता से भी दो साल कर भीगवाए, उसका एंट अपनी के नाम से, यह वहां से एजुकेशन देने आने के बाद, यह मैंने इसको पानीपता से बेजने के लिए कि आप दुनिया को समझो, यह लोग क्या चाहते हैं, हमारी पैसा कमानी के नहीं सोची, हमने इंजिनरी कोलेज खोलगात हो जाए एक में, वह आज पिलत कर रह कलाम साग भी से इसके विजिद किये कि हमारे पैसे का लेकर नहीं होता है, यह विष्वास मैंने मेयो को भी दिया कि हम ऐसा स्कूल सवाइब जो मेयो के परचिनों पे चलेगा, एक भी ऐसा ताम मानी होगा, जो मेयो के अग्रेशन या मेयो के नहीं चाहते हैं, और यह जैसा कि हमने पहले डिसक्स किया था, हमारा जो एड्मिशन ओपन हो रहा है, वो क्लासिस वन तु सेवन के लिए हो रहा है, और जो क्लास वन में एंट्री के लिए, यह टारगेटिंग फी पॉंट ऑफी ताउजन एसके अलावा आपकी सिक्योरिटी डिपॉजित और कुछ 12,000 उपे महीना आमको लगता है कि most working parents can afford और वो एक ऐसा आमको pushin दे देता है, where we can deliver the best education and spend on our teachers training, इसका में आपको सबसे बड़ाइड़ाइस बताता हूं, जो हमारी budgeting है, हमारे teachers की हम 13 months की salary count करके चाले, because one month salary has to go back on educating, on training and upgrading our teaching fraternity, because हम यह नहीं मानते है कि school, भीवारों से, चार quality और उसकी intent से बनता है, तो जितना हम investment, reinvestment अपने teachers में करेंगे, उतना हमको लगता है, हमारे बच्चों को फाइदा है The Alla electric Alla Vivi, he has said we have a big tea escuela, he will make these Alla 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 अगर आप आज के दुनिया में देखें कि टीचिंग सबसे लो प्राइटी में आ रहा है क्योंकि उनको सभी सेरी नी मिल रही है तो अगर आपको अच्छे टीचर चाहिए तो आपको अच्छा पैसा भी देना पड़ेगा तो इसलिए जो स्ट्रक्चर उनने ने बताया है कि उनका 60-70 परसन जो टोटल खर्चा है वो खाली उनकी सेलरी में जाता है और उसके बाद उनका जो इंफ्रस्ट्रक्चर उसके अंदर पैसा लगता है तो आज की तारीक में इतना महंगा हो गया पूरा सब चीज तो उसके उसको देखते में यह जो फिगर्स उनने दिये को बहुत ने नॉमिनल फिगर्स है